हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 29 January. आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 29 January 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। चलिए कल का क्विकली रिविजन कर लेते हैं। सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस 26 जनवरी को मनाया जाता है और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने वीरता पुरस्कारों को मंजूरी दी है, टोटल 412, जिसमें 6 कीर्ति चक्र दिए जाएंगे। और अभी हाल ही में आयोजित AGR पर अंतर सरकारी तकनीकी कार्य समूह के 12वें सत्र का उपाध्यक्ष चुना गया है भारत को। और संयुक्त राष्ट्र ने 2023 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट का अनुमान लगाया है 5.8%। वहीं आरबीआई ने जेपी मॉर्गन चेज के भारत यूनिट के लिए सीईओ के रूप में मंजूरी दे दी है प्रभदेव सिंह को, यानी ये यहाँ के सीईओ होंगे। इसके अलावा न्यूजीलैंड ने महिला क्रिकेटरों को सम्मानित करने के लिए डेबी हॉकले मेडल शुरू करने की घोषणा की है। और कर्नाटक राज्य में 13वीं सदी के होयसला काल का हीरो स्टोन खोजा गया है। और भारत दोस्तों, भारतीय रेलवे ने आइडियल ट्रेन प्रोफाइल की शुरुआत की है। इसके थ्रू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से वेटिंग लिस्ट कम किए जाएंगे, कंफर्म टिकट ज्यादा किए जाएंगे। कोजी साटो दोस्तों अब ये टोयोटा कंपनी के नए सीईओ होंगे। टोयोटा एक जापानी कंपनी है। और वहीं दक्षिण अफ्रीका भारत को सबसे ज्यादा चीते देगा, इसके लिए भारत से एग्रीमेंट हो रहा है। ये चीते 12-12 करके प्रत्येक वर्ष आएंगे, अगले 8 से 10 सालों में 100 से ज्यादा चीते भारत में आ जाएंगे। तो ये टॉप 10 current अफेयर के क्वेश्चन कल हम लोगों ने पढ़े थे डिटेल में और आज हम लोगों ने क्विकली रिवीजन कर लिया है 1 मिनट में। अब आज का current अफेयर, तो पहला क्वेश्चन, कौन सी भारतीय एजेंसी जून या जुलाई 2023 तक आदित्य L1 mission शुरू करने की योजना बना रहा है? तो दोस्तों ये इसरो की एक बहुत ही बड़ा मिशन है Aditya L1 mission. Aditya L1 mission दोस्तों ये सौर मिशन है, ठीक है, सौर मिशन है। सौर मिशन बोले तो ये सूर्य के लिए मिशन होगा। आदित्य सूर्य की पर्यायवाची भी होती है। ये दोस्तों इसरो का पहला ऐसा मिशन होगा जो सूर्य के पास में जाएगा। तो सूर्य की जो बाहरी परत होती है ना, जिसे कहते हैं कोरोना, ध्यान रखिएगा कोरोना सूर्य की बाहरी परत को भी कहते हैं। कोरोना सिर्फ आप वायरस ही मत जानो, कोरोना सूर्य की बाहरी परत को कहते हैं। वहां पर जाएगा, ये स्टडी करेगा, सूर्य को और ज्यादा अच्छे से समझेगा। तो ये आदित्य L1 mission होगा, इसरो का होगा। और इसरो ने अनाउंस किया है कि इसी साल में अभी जून या जुलाई 2023 तक लॉन्च कर देगा इसरो इसे, ठीक है। तो अगर ऐसा कर देता है तो फिर कुछ गिने चुने कंट्रीज में एक बार फिर से इसरो का नाम हाईलाइट हो जाएगा जो सौर मिशन किया होगा, ठीक है। तो आदित्य L1 mission ये आप याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
फिलहाल इसको Indian Institute of Astrophysics Bengaluru के द्वारा डिजाइन किया गया है। इसमें 7 पेलोड होंगे और जो पहला पेलोड होगा वो होगा विजुअल एमिशन लाइन कोरोनोग्राफ या VELC। ISRO आया है, इसरो के बारे में जानेंगे। इसरो की स्थापना दोस्तों हुई थी 15 अगस्त के दिन 1969 में, 1969 को। एस सोमनाथ जी इसके अध्यक्ष हैं। इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। कहाँ पर है? बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है इसरो का। Clear. Indian Space Research Organisation, Bharat की सरकारी ये स्पेस एजेंसी है। इसके कुछ और मिशन की बात करें तो दोस्तों देखो, ये है सौर मिशन आदित्य L1। ऐसे ही शुक्र मिशन लॉन्च करने वाला है इसरो अगले 1-2 सालों में। शुक्र मिशन अपना लॉन्च करेगा तो वो शुक्र की तरफ जाएगा। गगनयान लॉन्च होने वाला है, गगनयान, ठीक है। गगनयान क्या है? गगन में यानी आकाश में अंतरिक्ष यात्रियों को भेजा जाएगा, पहली बार इसरो भेजेगा। इसके अलावा समुद्रयान लॉन्च करेगा इसरो, समुद्र यान लॉन्च करेगा। इसके तहत क्या होगा? समुद्र में इसरो व्यक्तियों को भी भेजेगा और अपना एक प्रकार से मिशन करेगा समुद्र की तलहटी में जाकर के, ठीक। तो समुद्रयान समुद्र में जाएगा, गगनयान गगन में जाएगा, शुक्रयान शुक्र में जाएगा और आदित्य L1 mission सौर की तरफ जाएगा। क्लियर। चलिए, और चंद्रयान तो आप जानते हो, चंद्रमा के लिए चंद्रयान 3 भी लॉन्च होने वाला है, चंद्रयान 3 भी लॉन्च होने वाला है चंद्रमा के लिए। ये इसरो के आने वाले मिशन हैं। अगला, हाल ही में किस मंत्रालय ने लाल किले के लॉन में 6 दिवसीय मेगा इवेंट भारत पर्व का आयोजन किया? तो दोस्तों अभी पर्यटन मंत्रालय के द्वारा लाल किले के लॉन में 6 दिवसीय मेगा इवेंट भारत पर्व का आयोजन किया गया। ये 6 दिनों का है, 26 जनवरी से शुरू हुआ है और ये चलेगा 30 जनवरी तक, ठीक है ना। 26 से 30-31 जनवरी तक ये चलेगा और ये हर साल होता है भारत पर्व। एक्चुअली में शुरुआत इसकी 2016 से ही कर दी गई थी, 2016 से ये प्रत्येक वर्ष होता है। अब भारत पर्व के तहत क्या होता है? इसके तहत बहुत सारे विभाग, मंत्रालय, राज्य, केंद्र शासित प्रदेश, इन सब की झांकियां यहाँ पर रखी जाती है लाल किले के परिसर में। और अंत में जिसकी झांकी सबसे बढ़िया रहती है उसको क्या किया जाता है? सम्मानित किया जाता है। जैसे मैंने आपको बताया था कि जब गणतंत्र दिवस पर जब झांकियां निकाली जाती है ना, तो पिछले 2 बार से यूपी की झांकी जीतती आ रही है। 1-2 दिन में रिजल्ट आ जाएगा, इस बार का भी पता लग जाएगा कि कौन सी झांकी ने इस बार जीता हुआ है। पिछले 2 बार से उत्तर प्रदेश की झांकी जीत रही है ये गणतंत्र दिवस के पर्व पर रिकॉर्ड सर्वश्रेष्ठ झांकी होने का। ठीक, फिलहाल लाल किले के लॉन में ये भारत पर्व का आयोजन किया गया पर्यटन मंत्रालय के द्वारा। तो 26 जनवरी से 31 जनवरी तक चल रहा है। आगे, स्मारक योजना के तहत सरकार ने कितने स्थलों को निजी क्षेत्र को सौंपने का फैसला लिया? तो स्मारक योजना के तहत दोस्तों केंद्र सरकार ने 1000 ऐसे स्थलों को निजी क्षेत्र को सौंपने का फैसला लिया है। यानी ये जाएंगे प्राइवेट सेक्टर में, इनकी देखभाल, इनका रख रखाव ये प्राइवेट सेक्टर करेगा। प्राइवेट सेक्टर बोले तो कोई कंपनी ले सकती है लीज पर, ठीक है, कोई भी प्राइवेट इंडिविजुअल ले सकता है, वो इसका रख रखाव, देखभाल और अपने नियम कानून बनाएगा।
अगर वो इसे टूरिस्ट स्पॉट बनाने में, अच्छे तरीके से बनाने में कामयाब रहता है तो ऑब्वियस सी बात है वो टिकट भी रखेगा, और टिकट रखेगा तो वो अपना अर्निंग भी वहां पर करेगा, रेवेन्यू भी जनरेट करेगा। तो कुल मिला जुला करके यहाँ पर भारत सरकार का कहना यह है कि ये चीजें जो हैं ये मोन्यूमेंट्स हैं, इनका आप अगर कोई प्राइवेट, कोई इंडिविजुअल या कोई कंपनी जो है वो यूज करना चाहती है एज ए मॉन्यूमेंट्स, तो स्मारक के रूप में, तो इसे प्राइवेट सेक्टर के रूप में लेकर के वो सौंदर्यीकरण कर सकती है। ठीक है, तो ये स्मारक मित्र योजना के तहत है। हालांकि इस पर सरकार का भी थोड़ा बहुत कंट्रोल होगा, लेकिन ये प्राइवेट सेक्टर में जाएगा तो पूरा पूरा ज्यादा से ज्यादा कंट्रोल तो प्राइवेट सेक्टर को ही रहेगा। ठीक, तो सरकार ने 15 अगस्त 2023 को आजादी का अमृत महोत्सव के अंत तक पुनर्निर्मित स्मारक मित्र योजना, ये योजना याद रखिएगा, पुनर्निर्मित स्मारक मित्र योजना के तहत 500 से ज्यादा साइटों को सौंपने का लक्ष्य रखा हुआ है। ठीक है, तो 500 से ज्यादा और अभी रखे जाएंगे। तो पुनर्निर्मित स्मारक मित्र योजना ये होगा। बहुत सारे ऐसे स्मारक हैं जो खंडहर बन गए हैं, उनको भी हो सकता है सौंदर्यीकरण किया जाए। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। अगला, फरवरी 2023 में प्रकृति और पक्षी महोत्सव के 7वें संस्करण की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो फरवरी 2023 में दोस्तों प्रकृति और पक्षी महोत्सव, इसका 7वां संस्करण उत्तर प्रदेश में हो रहा है। उत्तर प्रदेश के महोबा जिले में हो रहा है। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है, Uttar Pradesh to host 7th edition of UP bird and nature festival in February. तो ये फरवरी में 1 से 3 फरवरी के बीच में होगा 2023 में ही, महोबा जिले में विजय सागर में होगा ये, उत्तर प्रदेश में। इसमें प्राकृतिक आधारित इको टूरिज्म को प्रेरित करना, उसमें तेजी लाना, उत्तर प्रदेश की जैव विविधता से भरपूर वन्यजीव रिजर्व और अभ्यारण्यों की सराहना करना, ये सभी पर्पज से ये आयोजित किया जा रहा है। इसमें फोकस रीजन होगा प्रकृति संरक्षण के लिए इको टूरिज्म। अब आया है उत्तर प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश के बारे में जानेंगे। उत्तर प्रदेश दोस्तों भारत का देखिए यहाँ पर चौथा सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से, चौथा सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है। ठीक है ना, जनसंख्या यहाँ पर लिख लो और ये क्षेत्रफल पूछा जाता है यूपी स्पेशल एग्जाम में। लखनऊ यहाँ की राजधानी है। योगी आदित्यनाथ जी बीजेपी पार्टी से यहाँ के सीएम हैं और गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। क्लियर। यहाँ पर अगर झीलों की बात करें तो गोविंद बल्लभ पंत सागर, ये याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। मोती झील है, सुरहा ताल, रामगढ़ ताल, दुधवा नेशनल पार्क है, नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य, पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, चंद्रप्रभा गेंद सेंचुरी है, इटावा लायन सफारी भी है, इटावा लायन सफारी भी है, और लखनऊ में भारत की पहली नाइट सफारी भी खोली जा रही है, फर्स्ट नाइट सफारी। चरकुला, नौटंकी, रासलीला, रामलीला, धोबिया, छाली, थाली, पौता, झोरा प्रमुख लोक नृत्य हैं यहाँ के। ठीक, सभी में हर एक कैटेगरी में सबसे ज्यादा सीट यूपी में ही होगी। सबसे ज्यादा बॉर्डर भी यूपी ही शेयर करेगा, 8 राज्य 1 केंद्र शासित प्रदेश से, टोटल 9 से अपना बॉर्डर शेयर करता है। क्लियर। चलिए, राजकीय पशु है यहाँ का बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक। आगे बढ़ते हैं।
हाल ही में किस देश ने दुनिया के पहले फोटोनिक आधारित क्वांटम कंप्यूटर का व्यावसायीकरण करने की घोषणा की? तो दोस्तों कनाडा ने यह अनाउंस किया है कि ये दुनिया के पहले फोटोनिक आधारित क्वांटम कंप्यूटर का व्यवसायीकरण करेगा, यानी इसको कॉमर्शियलाइज करेगा। अब कनाडा ने यह अनाउंस किया है, बिजनेस स्टैंडर्ड का आर्टिकल आपके सामने है। दुनिया का पहला ये फोटोनिक बेस्ड क्वांटम कंप्यूटर होगा जो कॉमर्शियलाइज किया जाएगा इसके द्वारा। इसको कनाडा के टोरंटो में एक कंपनी है जनांडू क्वांटम टेक्नोलॉजीज इंक, इसके द्वारा विकसित किया गया है, इसके द्वारा डेवलप किया गया है। तो इसी महीने की शुरुआत में कनाडा अपनी राष्ट्रीय क्वांटम नीति जो शुरू किया था उसी के तहत इसने कहा है कि इसका हम व्यवसायीकरण करेंगे, कॉमर्शियलाइज करेंगे इसको। कनाडा आया है, चलिए दिखाता हूँ वर्ल्ड मैप में कनाडा है कहाँ पर। वर्ल्ड मैप में आप देखेंगे ये रहा अपना प्यारा भारत। यहाँ से आप आएंगे दोस्तों कनाडा की तरफ। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आप चाहे इधर राइट साइड में यानी पूर्वी दिशा में आए, चाहे पश्चिमी दिशा में। तो पूर्वी दिशा में आते हैं हम लोग और इस पूर्वी दिशा में आने के बाद पहुंचेंगे इधर नॉर्थ कॉन्टिनेंट में, नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में। यहाँ पर आपको कुछ बड़े बड़े देश दिख जाएंगे नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में, कनाडा, यूनाइटेड स्टेट्स, मैक्सिको, इसके अलावा ग्वाटेमाला, निकारागुआ, क्यूबा, ये सब तो है ही है, पोर्टोरिको वगैरह। लेकिन ये तीन बड़े देश हैं नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट के। और यहाँ पर ऊपर जो देश है ना, ये है कनाडा। इसकी कैपिटल होती है ओटावा, जो कि यहाँ पर आपको मिल जाएगी। ये रहा ओटावा, ये इसकी कैपिटल है कनाडा की। कनाडा दोस्तों दुनिया में सबसे ज्यादा तटीय सीमा वाला देश है। देखो इसके कोस्टल बॉर्डर कितने ज्यादा हैं, सबसे ज्यादा कोस्टल बॉर्डर इसी के हैं, ठीक है ना, क्योंकि छोटे छोटे बहुत ज्यादा खंडों में ही ये विभक्त है। फिलहाल कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं जस्टिन ट्रूडो। अक्सर अपने बयानों को लेकर के, खास करके इंडिया से रिलेटेड बयानों को लेकर के ये चर्चे में रहते हैं। कनाडा की करेंसी होती है कैनेडियन डॉलर, ठीक है, और यूएस डॉलर से ऑब्वियस सी बात है कम होती ही है वैल्यू इसकी। कैनेडियन डॉलर यहाँ की करेंसी है। अब रिवीजन करेंगे 2022 के करंट अफेयर का। आज भी 10 क्वेश्चन रिवाइज करेंगे हम लोग। अगस्त 2022 में आयोजित WSPS 2022 में राहुल जाखड़ ने कौन सा पदक जीता? इन्होंने गोल्ड जीता हुआ है। पेटीएम ने POS उपकरण लगाने के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? सैमसंग के साथ। और वहीं एक्वा बाजार ऐप लॉन्च किया है पुरुषोत्तम रूपाला जी ने। ये कौन है? ये मत्स्य विभाग के मंत्री हैं। हर घर जल सर्टिफाइड प्रमाण प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य गोवा बना है। इंपॉर्टेंट है, पूछा गया था, ठीक है, पहला राज्य गोवा बना है। 2022 में सरकार द्वारा DCGI प्रमुख VG Somani का कार्यकाल कितने महीनों के लिए बढ़ाया गया? 3 महीनों के लिए बढ़ाया गया था। मुफ्त पीरियड्स प्रोडक्ट देने वाला पहला देश कौन बना? ये बना है स्कॉटलैंड। और अमृत कीड़ा दत्तू योजना के तहत चुने गए खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया कर्नाटक के द्वारा। BCCI के वर्तमान सचिव है जय शाह। नए अध्यक्ष बन गए हैं कौन? नए रोजर बिन्नी रोजर बिन्नी, ठीक है ना, स्टुअर्ट बिन्नी के पिताजी। तो इससे पहले कौन थे? सौरव गांगुली, ये अध्यक्ष हैं। सद्भावना दिवस 20 अगस्त को राजीव गांधी जी की, जो कि पूर्व प्रधानमंत्री थे, इनकी जयंती के अवसर पर मनाया जाता है। दही हांडी को साहित्यिक खेल का दर्जा किसने दिया? महाराष्ट्र ने दिया है। क्लियर। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। शेयर बाजार में T+1 निपटान प्रणाली लागू करने वाला दूसरा देश कौन बना? तो वो बन गया है दोस्तों भारत। देखो इस पे बातचीत बहुत दिनों से चल रही थी और मैंने आपको पिछले साल भी इसका रिलेटेड से क्वेश्चन बताया हुआ था, लेकिन पूरी तरीके से ये लागू नहीं हुआ था। अभी भी ये पूरी तरीके से नहीं, बड़े बड़े स्टॉक्स पर लेकिन लागू हो गया है। T+1 निपटान प्रणाली क्या है इसको हम समझेंगे। सबसे पहले तो यहीं से जान लो आप कि ये लागू करने वाला जब भारत दूसरा देश है तो पहला कौन है? पहला देश है चाइना। चाइना ही एक ऐसा देश है जहां पर T+1 निपटान प्रणाली है, हालांकि यहां पर भी पूरी तरीके से लागू नहीं है, ठीक है। तो अब इंडिया में भी फिलहाल थोड़े थोड़े लेवल पर लागू किया जा रहा है। India complete transition to T+1 settlement cycle. देखो T+1 settlement cycle जो है ये इसका मतलब ये है, होता क्या है कि जैसे आप कोई स्टॉक खरीदते हो, ठीक है, तो एक डीमेट अकाउंट आपको बनाना ही होता है जहां पर आपके पास स्टॉक जाता है, ठीक है, रखा रहता है, स्टोर रहता है। तो जब आप स्टॉक परचेज करते हो तो वो स्टॉक हो जाता है लॉक, और वो लॉक होने के बाद 2 दिनों के बाद आपके अकाउंट में पहुंचता है। उसके बाद आप उसको कर सकते हो सेल या फिर कुछ भी जो भी करना होता है, ठीक है। तो लेकिन अब जब T+1 निपटान प्रणाली है तो इसका मतलब जिस दिन आपने खरीदा उसके एक ही दिन आपके डीमैट अकाउंट में पहुंच जाएगा। पहले T+2 निपटान प्रणाली था, पहले शुरुआत में तो वैसे तो T+3 था, लेकिन अभी 2003 से अगर बात करें भारत में T+2 निपटान प्रणाली चल रही थी, ठीक है। और अब ये T+2 वाला भी अब और अपग्रेड करके T+1 कर दिया गया है, लेकिन अगेन सभी कंपनियों के लिए नहीं, कुछ चुनिंदा स्टॉक के लिए अभी शुरू होगा, फिर धीरे धीरे सभी के फोल्ड में ये जोड़ दिया जाएगा। तो इसके लिए 2022 में 1 जनवरी को ही सर्कुलर सेबी ने जारी किया था, लेकिन अभी लागू होने में टाइम लगा और अब जाओ जो है कुछ कंपनियों में लागू कर दिया गया है। फिलहाल अभी अडानी वाला भी बवाल चल रहा है, तो इसको लेकर के कल कंटेंट तो तैयार हो गया था, बस वीडियो नहीं बन पाई, लेकिन आज मैं इसको लेकर के वीडियो लेकर के आऊंगा और अडानी ग्रुप का जो भी मामला चल रहा है उसको मैं आपको समझाऊंगा कि ये हिंडनबर्ग की रिपोर्ट क्या है वगैरह, ठीक है। तो बने रहिएगा चैनल पर, आज दिन में वीडियो आएगी उस पर। चलिए, तो फिलहाल T+ अर्थ का व्यापार लेन देन का ये सारी चीजें यहाँ पर लिखी भी गई हैं। 2003 से T+2 अपने यहाँ था। अगला, हाल ही में आयोजित ऑस्ट्रेलिया ओपन टेनिस में मिश्रित युगल का खिताब किसने जीता? तो देखो ऑस्ट्रेलिया ओपन चल रहा है अब, और जल्द जल्द अब रिजल्ट्स भी आने शुरू हो गए हैं, ठीक है। तो अभी तो मिक्स डबल्स का रिजल्ट आया है, आने वाले दिनों में आपको सिंगल्स का भी मिल जाएगा। फिलहाल इस बार का मिक्स डबल्स भी इंपॉर्टेंट है। हर बार मैं आपको मिक्स डबल्स नहीं बताता हूं क्योंकि उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है, इस बार का इंपॉर्टेंट है। क्यों?
क्योंकि इस बार दोस्तों सानिया मिर्जा जो कि भारत की स्टार टेनिस खिलाड़ी थी, अब ये अपना आखिरी मैच खेली और आखिरी मैच ये फाइनल हालांकि जीत नहीं पाई, मिक्स डबल्स में गई तो थी फाइनल तक, लेकिन ये जीत नहीं पाई, ये फाइनल गई हार। जीता किसने? लुइसा स्टेफनी और राफेल मटोस ने जीता हुआ है। और रोहन बोपन्ना और सानिया मिर्जा की जो जोड़ी थी ये उप विजेता रही। तो इस बार हो जाता है इंपॉर्टेंट, इसलिए आप याद रखेंगे ये दोनों उप विजेता रहे, ये फिलहाल चैंपियन रहे ये दोनों, ठीक है। तो इनका आखिरी मैच था सानिया मिर्जा का। इसके बाद इन्होंने बहुत पहले से क्योंकि अनाउंस कर ही दिया था कि इस बार के बाद हम रिटायरमेंट लेंगे, तो इनका आखिरी ग्रैंड स्लैम ये टूर्नामेंट था। ये जीती कब थी आखिरी बार? 2009 में जीती थी ऑस्ट्रेलियन ओपन का मिक्स्ड डबल्स, ठीक है। ऑस्ट्रेलियाई ओपन की अगर बात करें तो साल भर में 4 ग्रैंड स्लैम होते हैं ना टेनिस के, जिसमें सबसे पहला वाला जो होता है वो होता है ऑस्ट्रेलियाई ओपन, इसमें हार्ड कोर्ट पर ये खेला जाता है। फिर होता है फ्रेंच ओपन जो कि खेला जाता है मिट्टी के मैदान पर या कहें क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। फिर होता है विंबलडन ओपन जो कि सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम था, और ये होता है ग्रीन ग्रास के मैदान पर यानी हरी घास के मैदान पर। चौथे नंबर पर होता है यूएस ओपन या कहें अमेरिकी ओपन, और ये होता है हार्ड कोर्ट पर, यानी ऑस्ट्रेलिया में जैसे होता है वैसे यहाँ पर भी होता है, हार्ड कोर्ट या रबर कोर्ट पर। क्लियर बिल्कुल। आगे देखते हैं, तो अभी कल या परसों में पूरा लिस्ट आ जाएगी, मतलब सभी विजेता पता चल जाएंगे, तो मैं आपको सब बता दूंगा। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल मरीन का उद्घाटन किया? तो अभी हाल ही में दोस्तों जहाज रानी मंत्री सर्बानंद सोनोवाल जी ने नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल मरीन का उद्घाटन किया है। यहाँ पर आप देख पाओगे union minister Sarbananda Sonowal inaugurate national logistic portal marine. ये क्या है? नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल मरीन जो है ना दोस्तों, ये एक्चुअली में जो लॉजिस्टिक्स होते हैं उनके लिए एक ऐसा पोर्टल है जिसकी मदद से लागत बचाई जा सकेगी, कॉस्ट बचाई जा सकेगी, समय बचाया जा सकेगा और इसके अलावा कम काम करके दक्षता बढ़ाई जा सकेगी, एफिशिएंसी बढ़ाई जा सकेगी, पारदर्शिता में भी सुधार आएगा, ठीक है। तो टेक्नोलॉजी का यूज करके लॉजिस्टिक समुदाय के सभी हितधारकों को जोड़ना ही इसका उद्देश्य है नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल का, ठीक। तो ये NLP marine है, इसको लॉन्च किया गया 27 January को सर्बानंद सोनोवाल जी के द्वारा, जो कि केंद्रीय पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री हैं। अगला है, हाल ही में चीन ने कहां पर भारत की सीमा के पास नया बांध बनाया? तो चाइना ने दोस्तों उत्तराखंड के पास में अभी हाल ही में भारतीय बॉर्डर के पास में उत्तराखंड में के या कहें कि उत्तराखंड और तिब्बत का बॉर्डर जहां पर लगता है वहां पर एक नया डैम बनाया है और एक बहुत बड़ा डैम है ये, ठीक है। चाइना जो है अपनी कलाकारियों से काम बाज नहीं आ रहा है। अरुणाचल प्रदेश में अभी कुछ ही महीनों कह लेंगे या कुछ ही दिन कह लेंगे, तवांग घाटी में एक इंसिडेंट फिर से हुआ था, झड़प हुई थी भारतीय सैनिकों के और वहां के सैनिकों के बीच में। लेकिन अब उसको देखते हुए इसने अपना बांध बनाने का जो काम है ना वो बहुत तेज कर दिया है। तो यहाँ पर देखो आर्टिकल है द हिंदू का, China build new dam in Tibet near Indian border. तो भारतीय सीमा के पास में ये लगा रहा है और खास करके ये भारतीय सीमा उत्तराखंड राज्य से लगती है, भारत चीन की, ठीक है, वहां पर ये डैम बना रहा है। अगला, हाल ही में साबिर अली का 67 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। इन्हें अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इन्हें आयरन मैन कहा जाता था, भारत का आयरन मैन कहा जाता था साबिर अली को, ठीक है। आप लौह पुरुष को नहीं समझेंगे, लौह पुरुष जो थे, लौह पुरुष वल्लभ भाई पटेल जी, ठीक है, वल्लभ भाई पटेल जी, उनको आप नहीं समझेंगे यहाँ पर। इनको भी आयरन मैन कहा जाता था साबिर अली को। साबिर अली रेलवे के एक कर्मचारी थे और एथलीट थे टाइप का कह सकते हैं हम लोग, ठीक है। इन्होंने डेकाथलॉन जीता था, डेकाथलॉन में गोल्ड जीता था और ये भारत के आयरन मैन कहलाए थे। 1981 में एशियाई एथलेटिक चैंपियनशिप में इन्होंने डेकाथलॉन में गोल्ड जीता था। ये 1979 से 1985 के बीच लगातार 8 ओपन राष्ट्रीय खिताब जीते थे। अंतरराज्यीय जब इंटर स्टेट मुकाबला होता था ना, तो इनको कोई हरा ही नहीं सकता था, ये हमेशा अपराजेय रहे। इन्होंने 1979 और 1981 के बीच में 2 बार हरियाणा का प्रतिनिधित्व भी किया। 1981 में इनको अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो भारत के आयरन मैन कहे जाने वाले साबिर अली का निधन हो गया है। क्लियर? ये तो थे आज के दिन के टॉप 10 current अफेयर के क्वेश्चंस। अब हम लोग सीजीएल एग्जाम का क्विकली कर लेंगे रिवीजन, जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं गए थे, और उसके बाद हम लोग एंड करेंगे वीडियो। निम्नलिखित में से किस जंतु के पाचन तंत्र में एकल द्वार होता है जो मुख और गुदा दोनों के रूप में काम करता है? तो प्लेटी हेमनिथीज है, ठीक है। यहाँ पर आप इंग्लिश में भी देख पाओगे। तो यहाँ पर इसके मुख और गुदा दोनों के रूप में ये काम करता है, इसके पाचन तंत्र में एकल द्वार होता है। भारत में जूट का पहला कारखाना रिसड़ा पश्चिम बंगाल में खोला गया था। सकल प्राथमिक घाटा, ये सकल राजकोषीय घाटा और शुद्ध ब्याज देवताओं के बीच में होता है अंतर। कौन सा लोक नृत्य मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित नहीं है? लाहौर लोक नृत्य नहीं संबंधित है। बाकी ऑप्शन आपको देखना था वहां पे, ठीक है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार भारत में रक्षाबंधन पूर्णिमा श्रावण मास को मनाया जाता है, श्रावण मास की पूर्णिमा को। और मंगू भाई छगन भाई पटेल को राज्यपाल नियुक्त किया गया है, मध्य प्रदेश के ये गवर्नर हैं। एशियाई खेल 2018 इंडोनेशिया में जकार्ता और पालमबर्ग में हुआ था। बहुत बार इसका रिवीजन मैंने आपको करवाया हुआ है। और 2023 वाला होगा चाइना में, ठीक है, होना था 22 में लेकिन होगा चाइना 2023 में। 2019 में संगीत नाटक अकादमी फेलो को कितना नगद पुरस्कार या पर्स मनी दिया गया? 3 लाख रुपए।
निम्न में से कौन सा तत्व तांबे से अधिक क्रियाशील है? जिंक। और भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जीवन और स्वतंत्रता की सुरक्षा शामिल है? अनुच्छेद 21, जो कि इमरजेंसी के टाइम भी खत्म नहीं होती है। क्लियर? बाकी सब इमरजेंसी के टाइम पर मूल अधिकार खत्म कर दिए जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं लास्ट डे क्वेश्चन से जो मैंने आपसे कल पूछे थे। लोक नृत्य आंध्र प्रदेश का कौन सा है? तो इसमें से सभी जो है ये वहां का है। 2023 में कुल कितने पद्म पुरस्कार दिए गए? 106 टोटल दिए गए हैं, जिसमें 91 पद्मश्री, 6 पद्म विभूषण और 9 पद्म भूषण थे। भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा होता है, ये आपको आज बताना है, ठीक है। अच्छा, एक चीज और बता देना, युद्ध के क्षेत्र का वीरता पुरस्कार और शांति के क्षेत्र का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है, ये भी बता देना, मैंने आपको डिटेल में बताया हुआ था, ठीक है। स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी किस राज्य में स्थित है, ये भी आप बताइएगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। इसकी क्विज और पीडीएफ आपको फ्री में मिलेगी, आप जाकर के mjt app पर प्राप्त कर सकते हैं। डाउनलोड कीजिए गूगल प्ले स्टोर से आज ही, और हमारी ई बुक है लेटेस्ट, इनको आप ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।